पुस्ट गई यार पतली पतली यहां अंदर गलियां कि दो गाड़ियां अगर बराबर में ठूस जाए तो निकलना मुस्किल लेकिन पूरे सेर में नहीं है यह कुछ जगह ओपर मंदिर के आसपास के एरिया के अंदर ही है और यहां पर हम पहुंचे हैं इसके अंदर कपड़े सुखा रहे हैं अभी तो यात्रा के दोरान सलते सलते जो है कहीं कहीं पर अच्छी खुली जगह मिल जाती है तो कपड़ी भी सुखा देते हैं और यह रेट है भई 200, 300, 400, 500, 500 अलग अलग कमरों की SC 9C यहां पर सुरू से लेकि दर्मसाला के अंदर से ही मंदिर जाने का रास्ता है एकदम पतला सा और यह है जैस्री क्रश्ना मंदिर स्रीनात जी का अंदर खुब सारे लोग आ रहे हैं लेकिन अंदर जो फोटो मॉबाइल सब कुछ बाहर जमा करा करके अंदर जाएंगे तो फोटो वीडियो अंदर का कुछ नहीं लिया फिर मैंने यह बाहर के मार्केट एकदम मंदिर के बाहर ही है हमेशा इसी तरह का मेला लगा रहता है खुब सारे लोग यहां पर आते हैं और यह विठल नाजी का मंदिर पास में ही यह मंदिर पूरे दिन में आठ बार कभी नो या साथ भी हो जाते हैं समय के अनुसार लेकिन यह टाइमिंग मैंने अभी दिखाया यह टाइम के अनुसार ही यहां पर खुलते हैं पूरे दिन मंदिर के आप दर्शन नहीं कर सकते हैं तो इसलिए टाइम के इसाब से ही होंगे रिटू के इसाब से वो चैंज भी हो सकता है एक यहांपर गिरी राज परोत है उसकी परिकर्मा करने भी काफी लोग जाते हैं तो वो परिकर्मा पैदल या गाड़ी से कैसे भी कर सकते हैं रोड भी बनी वीचारों और यह लाल बाग नाथ द्वारा के अंदर ही बहुत ही खूबसूरत यहां पर पानी का जो फारा चल रहा है और बाग है बहुत ही खूबसूरत अच्छा लगा हमें यहां करके बहुत ही अच्छा लाल बाग गार्डन है जो पीसफूल और चांती जो अच्छी जगह हमें मिली वह यही है सुकून वाली लाल बाग के अंदर एंट्री फीस है दस रुपए और यह संग्रा ले बना हुआ है संग्रा ले के अंदर हम जाएंगे तो यहां पर कई सारी फोटो बाग कर जुले जहां दीखे वहाँ पर ज्यादा दीख जाते है तो असको समझ नहीं आता की कौन से से जुलों इसलिए सिर्फ गुम्ती गुम्ती रह जाती है आगे चलें तो वहाँ पर आता है वरंदावन बाग गाड़ी हमने बाहरी खड़ी कर दी और अंदर जाते हैं सबसे पहले देखा तो इतना ड्राउना कुवा निचे तक देख करके हम वापस मोड़ गए बहुत ही खतरना कुवा था आगे बहुत ही बड़ा गार्डन यहां पर बनावा है लाल बाग के बाद में दोस्तों वरंदावन यहां पर गार्डन है और इस जगह पर यहां पर एक बनी हुई है भूल बुलिया करते हैं अगर इसके अंदर आप चले गए तो थोड़ा मुश्किल होगा बाहर निकल पाना देखे भूल बुलिया में अभी यह जा रहे हैं और वापस उस साइड में हम निकलेंगे जैसे पजल होती है ना मतलब रस्ता खोजो वाली कुछ इस तरह से है तो अभी आपको अंदर जाना है देखिए एक रस्ता यह पीछी कज़ेड में जा रहा है और एक रस्ता यहां से जा रहा है तो यह है भूल भूलिया का खेल आप इस पार्क में आएंगे तो आपका कुछ देर तक टाइम पास हो जाएगा और आप रास्ता खोजने में अच्छा लगेगा रस्ता खोजने के लिए हमने एक तरीका अबना है मैं अकेला एक साइड में जा रहा हूं और शिया हो रही है दोनों इस साइड में तो देखते हैं सबसे पहले कौन पहुंचता है और हमें रास्ते का गाइड भी हो जाएगा बस शिया को अकेला नहीं चोड़ना है तो दोस्तों यहां पर हमने दो अलग अलग रास्ते लिए और सेम जगह पर आगे अब एक रास्ता आगे जा रहा है इसका मतलाब हम एक के आगे फिर दो हो गए एक आकर के फिर दो हो गए इस बार फिर दोनों एक के लेते हैं क्या होता है देखते हैं दूसरी साइड से जा एक रास्ता जा रहा है यहां पर यहां फिर रास्ता है बंद है यह फिर मिल गए तो मतलब अब पूरे रास्ते एक दिशा में जा रहे है शनला कनि जा रहें नेगर को डाया है सुद्धे टो यह शाला जाएगा इस रास्ते अधू आउन यह प्रिसा देखें अब्यान आका डिकन देखते हैं साहे इसे बार निकल जाएगा प्रश जाएंगे, देखते हैं वस्त गई आया याँ एक और है उस साइड में अभी एक रास्ता और मिला है एक रास्ता और वापस पिछे जा रहा था देखते हैं कॉम सा है? यह एक रास्ता अमने रह गया था मतलब तीन-चार हो गए थे यह यह अभी साइड यह वाला जाएगा चलते हैं कि फिर प्रश प्रश आगे हम एक यह रास्ता है एक यह रास्ता है पहले इस रास्ते चलते है और यह बाहर बहुत मुस्किल नहीं है आसान है यह हम बाहर आगे यह बुल्बुलेया को हमने मुस्किल से चार-पॉंस्ट बिनिट लगी नट लगी होगी फांच बिनिट लगी होगी पार कर लिया ऐसी एक दूसरी बुल्बुलेया भी यह यह उन्हालीया थो आप यह पार कर दी यह जाते हैं दमीन है जहां पर फूल बगरा भी लगते हैं यहां तो नहीं दिख रहे हैं चाहिए दूदर दूर होंगे कहीं और यह श्रीनाथ जी के फ्लावर्स यहां से जाते हैं पूजा के लिए तो यह व्रेंदावन गार्डन एक लाल बाग हो गया एक परिक्रमा हो गई और एक श्रीनाथ जी का मंदिर एक विठ्छल जी का मंदिर और एक जो मूर्ती बन रही है वह बाकी रहेगी अमें पहले दिखाई नहीं दे रहे थी अभी उसको देखेंगे और नाथ द्वारा टुपान तो दोस्तों यहां पर कई चाहरे तुपान चाहरों नहीं चाहते tähän रियंगे है इसके चारों और यहां पर सीडियां लगी हुई है और बीच में पानी का कुवा है अंदर जा करके दिखाता हूं मैं आपको कैसा है चलिए इस कुवे की तरफ चलते हैं लेकिन इसके अंदर पता नहीं कितनी गहरा ही होगी चतिक्रस्त तर लग रहा है कई चिग से टूटा फूटा थोड़ा सागे मैंने इसके हाथ करके यह बना रहा हूं वीडियो कफी नहीं है गेरा इतक्म ही है लेकिन अंदर इस तरह से खड़े की तरह लग रहा है चलिए वापस चलते हैं यहां से आज है अंदेरा हो गया है तो वापस यहीं रुकना पड़े हैं नाथ द्व जो दरम साला थी उसके करीब करीब बराबरी थी और उसके बाद में यह दूसरी दिन सुबह हो गई आज हम आपको दिखाएंगे वो मूर्ती जिसकी बहुत ही चर्चा हो रही है कि भाई सरदार वल्लबाई पटेल की जिस तरह से स्टेच्यू बनी हुई है उसी तरह से यह पर एक स्यूजी की बहुत बड़ी मूर्ती बन रही है यह देखिए सहर के अंदर से आप करीब करीब देखेंगे सबी जगह से यह दिख जाएगी कुछ जगह जहां पर पाड़ी की ओट में आ जाएगा तो नहीं दिखेगी आईवे से आपको आसा नीचे दिखेगी और इ तीन सो इकाउन फिट तीन सो इकाउन फिट इसकी हाइट है और बहुत ही खुबसूरत यह बन रही है अभी पूरी कंप्लिट नहीं होई है यह उपर का हिस्सा जिसमें सीवजी थोड़ा से नजर आ रहे हैं तो देख कैसे लग रहा है कि बनने के बाद में काफी सुन्दर म बने की है और आप जो कंटीनियो हमारे वीडियो देखते रहे हैं पूरे राजस्तान की आतरा पर हम निकले हैं और इस वीडियो में आपने देखा पूरा पूरा नाथ द्वारा